Hello everyone, welcome to Svadhaya Education. Myself Himanshu. In this video, I will discuss design of concrete structures and my topic is retaining wall. Retaining wall पे मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मैंने ये सारे टॉपिक्स रिटेनिंग वॉल के डिस्कस कर लिए हैं, यानी कि कवर अप कर लिए हैं। तो आज मैं सेकंड वीडियो बना रहा हूँ रिटेनिंग वॉल का, जिसमें मैं आप लोगों को के साथ stability checks of a cantilever retaining wall discuss करूंगा, ठीक है। तो ये लास्ट वीडियो में हम पढ़ चुके हैं कि what are the various forces acting on a retaining wall. तो जिसमें से हमें पता चला था एक रिटेनिंग वॉल में बहुत सारी फोर्सेज एक्ट करती हैं, जिसमें से तीन होते हैं रिटेनिंग वॉल के वेट्स और एक होता है पी नॉट. ये तीनों फोर्सेज आपकी वर्टिकल फोर्स होती है और एक ये फोर्स जो होती है ये हॉरिजॉन्टल फोर्स होती है, ठीक है। ये लास्ट वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं ये एक retaining wall, cantilever retaining wall का क्रॉस सेक्शन बनाया है, जिसमें ये बेस स्लैब है, ये बैकफिल है, ये स्टेम है, ठीक है। और इसी के साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डायमेंशंस मैंने लिखी हैं कि हमारा एच क्या था, H minimum, H, H dash, T, B, ये सब मैं लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो प्लीज़ आप पहले लास्ट वीडियो देख लीजिए। अब अगर आप ध्यान से देख पा रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर स्पेसिफिक देखेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मैंने स्टेम को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, एक रेक्टेंगल पार्ट में और एक ट्रायंगल पार्ट में, ठीक है। और यहाँ पे ये W1, W2 ये चेक कर सकते हैं, ये सारे के सारे क्या हैं, वेट्स देख सकते हैं। यहाँ पे टोटल फोर्सेस जो रिटेनिंग वॉल पे हैं वो चार हैं। एक है वेट ऑफ बैकफिल, एक है self weight of base slab, एक है self weight of stem and number four is lateral pressure, ठीक है। पहली तीन फोर्सेस सारी वर्टिकल्स हैं जो मैंने इस पिक्चर में दिखाई है आप लोगों को, देख सकते हैं आप, ठीक है। अब हम लोग चेक करेंगे इन फोर्सेस का नेचर क्या है, ठीक है। देखिए यहाँ पे सबसे पहले, सबसे पहले हम ये बोलेंगे कि यहाँ पे जो भी फोर्सेस एक रिटेनिंग वॉल पे लग रही हैं, ठीक है, जिसमें से एक फोर्स होती है जिस फोर्स का नाम होता है ओवर टर्निंग प्रेशर, ठीक है, that is the over turning force या ओवर टर्निंग प्रेशर फोर्स, ठीक है। ये फोर्स क्यों डेवलप होगा? देखिए ये फोर्स डेवलप होगा बैकफिल के द्वारा लेटरल प्रेशर जो एक रिटेनिंग वॉल पे एक्ट करेगा, ठीक है। देखिए आपको पता है स्टेम के पीछे बैकफिल होता है और बैकफिल क्या करेगा, लेटरली प्रेशर लगाएगा किसके ऊपर, रिटेनिंग वॉल पे, जिसकी वजह से रिटेनिंग वॉल यहाँ पे मूव करने की कोशिश करेगा, यानी कि रिटेनिंग वॉल ओवरटर्न करने की कोशिश करेगी। कौन ओवरटर्न करवाएगा इसको? ये lateral force, that is the P naught, ठीक है। अब इसी पी नॉट की वैल्यू हम लोग यहाँ पे निकालेंगे। देखिए सॉइल के द्वारा ये प्रेशर फोर्स लग रहा है और सॉइल के द्वारा जब भी प्रेशर फोर्स लगता है तो वो हम लोग ट्रायंगल की फॉर्म में कंसिडर करते हैं, ठीक है, मैं बता चुका हूं। तो आप लोग देख सकते हैं ये फिगर में यहाँ पे बेस पे जो प्रेशर डेवलप हो रहा है वो हो रहा है के गामा एच। के ए क्यों हो रहा है लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इस प्रेशर फोर्स की वैल्यू अगर आप निकालना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस ट्राइंगल का एरिया कंसिडर करना पड़ेगा, ठीक है। और इस ट्राइंगल का एरिया कैसे निकलेगा, half into base into altitude. Base है आपका के गामा एच और हाइट है आपकी एच, तो जब सॉल्व करेंगे आपका फॉर्मूला आ जाएगा one by two K A gamma H square, ठीक है। तो ये निकल गया आपका मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स, ठीक है। इसी के साथ आप क्या करेंगे, इसी के साथ अब आप ओवरटर्निंग मोमेंट भी निकालना चाहेंगे। तो ओवरटर्निंग मोमेंट निकालने के लिए आपको फोर्स मिल चुका है। अब देखिए जो भी मोमेंट हम लोग एक रिटेनिंग वॉल में निकालेंगे वो कहाँ से निकालेंगे, टो एंड से। कहाँ निकालेंगे, टो एंड से, क्योंकि अगर ये प्रेशर इतना ज्यादा हो गया तो रिटेनिंग वॉल इस तरीके से टो एंड के अक्रॉस ओवरटर्न करने की कोशिश करेगी, तभी हम लोग इस प्रेशर को बोल रहे हैं ओवरटर्निंग प्रेशर फोर्स, और जो इस फोर्स के कारण मोमेंट डेवलप होगा उसको बोलेंगे हम लोग overturning moment, that is M naught, ठीक है। अब इस एम नॉट की वैल्यू को निकालने के लिए हमें फोर्स तो मिल चुका है। अब आपको पता है मोमेंट होता है फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो हमें परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना पड़ेगा। अब देखिए ये जो ट्रायंगल में देख रहे हैं, ट्रायंगल का रिजल्टेंट जो मैंने बताया पी नॉट, जिसको मैं बोल रहा हूँ ओवरटर्निंग फोर्स, ये हमेशा याद रखना बेस से कितना ऊपर होता है, H by three, total height of the retaining wall upon three, ठीक है। अब इस पी नॉट को इस एच बाई थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइनली आपका क्या निकल जाएगा, ओवरटर्निंग मोमेंट निकल जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ हमने अभी जाना कि टोटल फोर्सेज जो रिटेनिंग वॉल में थी उसमें से जो फोर्स पी नॉट है उसके कारण आपका रिटेनिंग वॉल ओवरटर्न करने की कोशिश करता है, ठीक है। और इस पी नॉट की वैल्यू किस तरीके से निकाली जाती है वो भी मैंने आपको बता दिया, और इस पी नॉट की वजह से टो एंड पे एक ओवरटर्निंग मोमेंट जनरेट होगा और उसका वैल्यू क्या होगा वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब हम डिस्कस करेंगे अदर टाइप ऑफ फोर्सेस। देखिए अब हम जो फोर्सेस डिस्कस करने वाले हैं उस फोर्सेस को बोलेंगे हम रेजिस्टिंग फोर्सेस। क्या बोलेंगे, रेजिस्टिंग फोर्सेस। ऐसा क्यों? अगर आप इस वीडियो में ध्यान, इस पिक्चर में ध्यान से देखें तो आपको पता चलेगा, अगर मैं टो एंड कंसिडर करता हूं, ये है आपका टो एंड, तो यहाँ पे जितने भी आपके ये वर्टिकल वेट्स नीचे गिर रहे हैं सारे टो एंड के अक्रॉस कुछ इस तरीके से मोमेंट कॉज करेंगे, देखें। और जो ओवरटर्निंग मोमेंट था वो क्या था, इस डायरेक्शन में, जिसको हम लोग क्या बोल रहे थे, एम नॉट, ठीक है। अब देखिए ये मोमेंट और बाकी सारे मोमेंट जो वेट के द्वारा डेवलप हो रहे हैं वो सारे मोमेंट्स क्या हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि ये मोमेंट्स क्या करेंगे, इस ओवरटर्न को रोकने की कोशिश करेंगे। इसका मतलब, इसका मतलब इन मोमेंट्स को हम लोग रेजिस्टिंग मोमेंट बोल सकते हैं, और ये भी बोल सकते हैं कि वेट के द्वारा जितने भी मोमेंट्स एक रिटेनिंग वॉल पे लगते हैं वो टो एंड के अक्रॉस एक रिटेनिंग वॉल को ओवरटर्न करने से प्रिवेंट करते हैं। यानी कि अगर आप चाहते हैं कि रिटेनिंग वॉल ओवरटर्न ना करे तो आपको एक रिटेनिंग वॉल के अंदर सफिशिएंट वेट प्रोवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब हम लोग इसी वेट्स की वैल्यू या इसी वेट्स के द्वारा जो मोमेंट डेवलप होगा टो एंड पे उसकी वैल्यू निकालेंगे। तो सबसे पहले हम कंसिडर कर रहे हैं वेट ऑफ बैकफिल, ठीक है। अब याद रखिएगा हमेशा जब भी हम लोग वेट निकालेंगे तो उसका फॉर्मूला होगा हमारा यूनिट वेट इंटू वॉल्यूम, ठीक है। ये फॉर्मूले से हम लोग सारे वेट निकालेंगे। अब हम देखेंगे कैसे निकलेंगे। तो तो चलिए अब हम देख रहे हैं कि बैकफिल की वजह से जो वेट डेवलप हो रहा है उसको हम बोल रहे हैं डब्ल्यू वन। तो मैं बता चुका हूँ वेट होता है आपका यूनिट वेट इंटू वॉल्यूम। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बैकफिल का जो यूनिट वेट है उसको आप गामा बोलेंगे, और हमें अब चाहिए volume of backfill. Volume of backfill देख पा रहे हैं अगर ध्यान से तो वॉल्यूम होता है एरिया इंटू लेंथ, ठीक है। तो आप ध्यान से देखिए बैकफिल कितने से एरिया में है, इतने से एरिया में, तो जिसकी लेंथ क्या है एच एल, मतलब हील की लेंथ, और हाइट क्या है एच डैश, तो इंटू क्या कर दोगे आप एच डैश। और इसी के साथ आपको पता है रिटेनिंग वॉल की जो ये पीछे वाली लेंथ होती है ये हमेशा कितनी कंसिडर की जाती है वन, तो इंटू क्या कर दोगे वन। यानी कि अगर आप आपको बैकफिल का वेट निकालना है तो क्या फॉर्मूला बनेगा gamma into H L into H dash into one, ठीक है। देख सकते हैं gamma into H L into H dash into one, ठीक है। किस तरीके से निकाला मैंने आपको बता दिया, ठीक है। इसी के साथ सेकंड वेट हम निकालेंगे वेट ऑफ बेस स्लैब, ठीक है। तो बेस स्लैब का जो वेट है हमने उसको मान लिया डब्ल्यू टू, क्या मान लिया डब्ल्यू टू, ठीक है। अब इस डब्ल्यू टू की वैल्यू निकालनी है तो हमें यूनिट वेट लेना पड़ेगा, लेकिन आप ध्यान से देखिए बैकफिल किस मटेरियल का बना है, आरसीसी का, तो यहाँ पे यूनिट वेट भी कितना लेना पड़ेगा आरसीसी का, और आरसीसी का यूनिट वेट कितना होता है पच्चीस किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब हमें पता है। अब इंटू करना पड़ेगा वॉल्यूम ऑफ बेस स्लैब, तो बेस स्लैब का वॉल्यूम करेंगे तो उसकी एरिया टू लेंथ करेंगे दोबारा से, तो उसका बी आ जाएगा, रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, तो बी आ गई इसकी ये, और ये टी आ जाएगा, तो बी इंटू टी, और पीछे वाली जो लेंथ होगी रिटेनिंग वॉल की कितनी ले लेंगे वन, तो इसी के साथ हमारा डब्ल्यू टू भी निकल जाएगा। तो देख सकते हैं gamma C B into T into one, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप स्टेम को देखें तो स्टेम को मैंने दो हिस्सों में ब्रेक कर लिया, एक रेक्टेंगल में और एक ट्राइंगल में। तो सबसे पहले मैं डब्ल्यू थ्री निकालता हूँ ड्यू टू द रेक्टेंगुलर, जिसको मैं डब्ल्यू थ्री डैश बोल देता हूँ, ठीक है, डब्ल्यू थ्री डैश। अब देखिए ये भी किससे बना, आरसीसी थे, तो यूनिट वेट लेना पड़ेगा आरसीसी का, इंटू करना पड़ेगा वॉल्यूम, तो रेक्टेंगल का इसका वॉल्यूम निकालना है तो उसकी हाइट आ जाएगी एच डैश, ठीक है, और ये आ जाएगी इसकी टॉप थिकनेस, ठीक है, टॉप थिकनेस इंटू क्या कर देंगे वन, तो ये निकल जाएगा gamma RCC into H dash into top thickness into one, ठीक है। तो देख सकते हैं रेक्टेंगुलर पोर्शन को मैंने माना डब्ल्यू थ्री थ्री डैश, ठीक है, जिसका आ जाएगा gamma RCC into H dash into top thickness into one, ठीक है। इसी के साथ अब मैं निकालूंगा इस स्टेम पोर्शन का, स्टेम पोर्शन के वेट को मैं मार रहा हूँ डब्ल्यू थ्री डबल डैश, ये भी आरसीसी का बना है, तो यूनिट वेट किसका लेंगे आरसीसी का, और इसका लेंगे वॉल्यूम। देखिए ट्रायंगुलर शेप में है तो इसका वॉल्यूम कैसे निकलेगा, एरिया निकालना पड़ेगा, half into half into height आ जाएगी इसकी एच डैश, ठीक है, इंटू कर देंगे ये वाली लेंथ, तो ये वाली लेंथ कैसे निकलेगी, bottom thickness minus top thickness, ठीक है, बॉटम माइनस टॉप, ठीक है, इंटू कर देंगे हम लोग वन, तो इसी के साथ हमारा डब्ल्यू थ्री डबल डैश भी निकल जाएगा, that is gamma RCC into half into H dash bottom minus top thickness into one, ठीक है। तो ये सारे वेट्स हमने निकाल दिए, ठीक है। बाद में हम इन सारे वेट्स का टोटल करेंगे और हमें मिल जाएगा समीशन ऑफ डब्ल्यू, जिसको हम बोलेंगे समीशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेस या summation of weight of all parts of the retaining wall, ठीक है। अब हम लोग इन सारे वेट्स की वजह से टो एंड के अक्रॉस ये मतलब इनकी एक्चुअल लोकेशन निकालेंगे, क्योंकि अब इन वेट्स के कारण हम लोग टो एंड पे कितना मोमेंट डेवलप होगा वो निकालेंगे। तो देखिए हमें फोर्स मिल चुका है तो हमें परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए होगा टो एंड से। अब देखिए यहाँ पे ध्यान से, अगर डब्ल्यू वन की बात करें तो डब्ल्यू वन का अगर हमें डिस्टेंस निकालना है, यानी कि यहाँ से कितना दूर पे लगेगा, तो हमें पता है कि ये यहाँ से, ये लेंथ क्या है हमारी, ये लेंथ है हमारी एच एल, तो यानी कि ये यहाँ से कहाँ गिरेगा, अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पे मैं बात करूँ तो अगर आप ध्यान से देखिए ये पूरा बी है, ठीक है, ये बैकफिल का वेट यहाँ गिरेगा, ठीक है, यानी कि यहाँ से जो गिरेगा वो गिरेगा आपका एच एल बाई टू, ठीक है, क्योंकि रेक्टेंगल पे है, ये ये रेक्टेंगुलर पोर्शन है और रेक्टेंगुलर पोर्शन का जो सेंटर होता है वो सेंटर पे होता है, ये पूरी लेंथ एच एल है, तो यहाँ से एच एल बाई टू होगा, तो इस पूरी बी में से H L by two minus कर देंगे तो हमारा निकल जाएगा, ठीक है। देखते हैं यहाँ पे, तो बी में से H L by two minus करोगे तो बैकफिल का वेट निकल जाएगा। इसी तरीके से अगर आप बेस स्लैब की बात करोगे तो बेस स्लैब का रेक्टेंगल है तो सेंटर पे गिरेगा, यानी कि टो एंड से निकालना चाहते हो तो कितना हो जाएगा बी बाई टू, ठीक है। तो इसी तरीके से इसका डिस्टेंस निकल जाएगा बी बाई टू, जिसको मैंने एक्स टू नाम दे दिया, ठीक है। इसी तरीके से अगर अब मैं इस रेक्टेंगुलर पोर्शन का निकालूंगा तो रेक्टेंगुलर पोर्शन का वेट यहाँ गिरेगा, देख पा रहे हैं, ठीक है। तो इसका टो एंड से मोमेंट निकालना है, तो यानी कि मुझे क्या करना पड़ेगा, इस बी में से, इस बी में से अगर मैं एच एल क्या कर दूं माइनस, ठीक है, और माइनस कर दूं टॉप थिकनेस का हाफ, ठीक है, टॉप थिकनेस, तो आप देख सकते हैं B minus H L minus top by two, ठीक है। अब हम बात करेंगे इस ट्रायंगुलर पोर्शन का, ठीक है। देखिए जब इस ट्रायंगुलर पोर्शन की बात करेंगे तो सबसे पहले हम इस ट्रायंगल की लेंथ जानने की कोशिश करेंगे। देखिए ये थी टॉप थिकनेस और ये थी बॉटम थिकनेस, तो इस पूरी बॉटम थिकनेस में से अगर आप ये टॉप थिकनेस माइनस कर देंगे तो आपको ये लेंथ मिल जाएगी, ठीक है। अब देखिए, अब आपको पता होना चाहिए इसका जो वेट गिरेगा वो यहाँ कहीं गिरेगा, तो देखिए यानी कि इस पूरी बी में से अगर ये एच एल माइनस कर दी जाए, ये टॉप थिकनेस माइनस कर दी जाए और ये छोटा सा डिस्टेंस, ये डिस्टेंस यानी कि ये डिस्टेंस छोटा सा अगर ये माइनस किया जाए तो देखिए ये होता है ट्रायंगल, राइट ट्रायंगल का सेंट्रोइड। तो राइट ट्रायंगल का सेंट्रोइड यानी कि ये जो भी लेंथ है, मान लीजिए ये लेंथ एल है, तो यहाँ से जो ये डिस्टेंस होता है ये होता है आपका एल बाई थ्री। और यहाँ पे ये लेंथ क्या थी, बॉटम माइनस टॉप थिकनेस, तो उसका अपॉन थ्री कर देंगे तो हमें निकल जाएगा। यानी कि अगर हम चाहते हैं कि इस W का टो एंड से डिस्टेंस निकालना तो वो हो जाएगा हमारा B minus H L minus top thickness minus one by three of bottom minus top thickness, ठीक है। B minus H L minus top thickness minus one by three, यहाँ पे गलत लिख दिया है, टॉप नहीं आएगा यहाँ पे, यहाँ पे बॉटम माइनस टॉप थिकनेस, ठीक है, उसका वन बाई थ्री पार्ट, ठीक है। तो इसी तरीके से हमने अब ये वेट फोर्सेस, सारे फोर्सेस यानी कि जो वेट थे हमारे रेजिस्टिंग फोर्सेस वो सब निकाल लिए, उनकी वैल्यूज कैसे कैसे निकली मैंने बता दिया, और ये सब कहाँ एक्ट करेंगे वो भी बता दिया। अब इन फोर्सेस को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास मोमेंट्स निकल जाएंगे, और इन सारे मोमेंट्स का जब सम करेंगे तो हमें टोटल मोमेंट मिलेगा, और उस मोमेंट को हम बोलेंगे रेजिस्टिंग मोमेंट। क्योंकि रेजिस्टिंग क्यों बोलेंगे ये मैं बता चुका हूँ आप लोगों को। तो यानी कि एक रिटेनिंग वॉल पे हमारे पास दो तरह के मोमेंट होते हैं, एक एम नॉट होता है और एक होता है एम आर। एम आर को रेजिस्टिंग बोलते हैं, एम नॉट को ओवरटर्निंग बोलते हैं, ठीक है। अब हम रिटेनिंग वॉल की स्टेबिलिटी चेक करेंगे तो याद रखिएगा रिटेनिंग वॉल हमेशा फेल कर सकता है इन तीन केसेस में, ओवरटर्निंग, स्लाइडिंग और failure of the under soil. कैसे देखते हैं, देखिए जब ओवरटर्निंग की बात करते हैं तो ओवरटर्निंग का आपको मैं बता चुका हूं, अगर आपका लेटरल अर्थ प्रेशर के द्वारा इतना ज्यादा फोर्स जनरेट हो जाए कि वो टो एंड के अक्रॉस रिटेनिंग वॉल को एक ओवरटर्न करवा दे तो हम बोलेंगे उस टाइप के फेलियर को बोलेंगे ओवरटर्निंग फेलियर। तो इस चीज को प्रिवेंट करने के लिए हम एक रिटेनिंग वॉल के डिजाइन के दौरान एक फैक्टर ऑफ सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं, और ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी क्या होगा आपका, resisting moment upon overturning moment, ठीक है, और जिसको हम बोलते हैं M R upon M naught. और ये वैल्यू हमेशा आपका 1.5 से ज्यादा होना चाहिए, अगर ये 1.5 से कम होगा तो उस केस में आपका रिटेनिंग वॉल ओवरटर्न में फेल कर सकता है। तो इसीलिए ड्यूरिंग द डिजाइन इतना फैक्टर ऑफ सेफ्टी ओवरटर्निंग के दौरान हमें प्रोवाइड करना पड़ता है, ठीक है। Second, sliding criteria. Sliding criteria में क्या बताता है, जैसे मान लीजिए आपकी रिटेनिंग वॉल है, ठीक है, ये आपकी रिटेनिंग वॉल है। अब देखिए रिटेनिंग वॉल पे यहाँ से आपको पता है क्या लग रहा था, पी नॉट, ठीक है। अब देखिए रिटेनिंग वॉल सॉइल पे रेस्ट कर रहा है, ये है आपका आरसीसी मटेरियल, ठीक है, और ये है आपका सॉइल, दो डिफरेंट मटेरियल है तो उनके बीच में एक फ्रिक्शन फोर्स डेवलप होगी। अब देखिए ये जो फ्रिक्शन फोर्स डेवलप होगी ये इस फोर्स के क्या होगी, ऑपोजिट। अगर मान लीजिए यहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स अगर इस लेटरल अर्थ प्रेशर फोर्स से क्या हुई ज्यादा, तो रिटेनिंग वॉल आपकी स्लाइड करते हुए आगे नहीं जाएगी। लेकिन अगर ये कंडीशन फुलफिल ना हो, अगर आपका Lateral earth pressure force friction force से क्या हो जाए ज्यादा, तो उस केस में आपकी रिटेनिंग वॉल इस डायरेक्शन में मूव कर जाएगी, यानी कि स्लाइड करते हुए फेल हो जाएगी। तो उस चीज को प्रिवेंट करने के लिए हमें during the design of of retaining wall उसकी स्टेबिलिटी चेक करनी पड़ती है अगेंस्ट द स्लाइडिंग क्राइटेरिया, ठीक है। तो इस चीज पे हम देखेंगे ध्यान से, तो हम बोलेंगे कि लेटरल अर्थ प्रेशर क्या करेगा, रिटेनिंग वॉल को स्लाइड करने की कोशिश करेगा। तो उस चीज को प्रिवेंट करने के लिए हम यहाँ पे एक फैक्टर ऑफ सेफ्टी देंगे जिसको हम लोग बोलेंगे resisting force upon sliding force, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे रेजिस्टिंग फोर्स क्या होगी, फ्रिक्शन फोर्स, और स्लाइडिंग फोर्स क्या होगी, पी नॉट, ठीक है, ये क्या होगी, पी नॉट। तो देखिए आपको पता है फ्रिक्शन फोर्स निकालने का फॉर्मूला होता है mu into summation of vertical force, और समेशन ऑफ वर्टिकल क्या था हमारा टोटल वेट, और ये हो जाएगा पी नॉट. जब इन दोनों का रेशियो लोगे ये वैल्यू हमेशा वन पॉइंट फाइव से ज्यादा आएगी, तो यानी कि उस केस में रिटेनिंग वॉल स्लाइडिंग में फेल नहीं करेगा। इन केस अगर आप फैक्टर सेफ्टी की वैल्यू 1.5 से कम आती है तो उस केस में आपकी रिटेनिंग वॉल स्लाइडिंग में फेल कर जाएगी। तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए या इस चीज को प्रिवेंट करने के लिए हम वहां पे शेयर की प्रोवाइड करते हैं। तो शेयर की क्या होता था मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, तो दोबारा देखेंगे शेयर की क्या करता है। शेयर की देखिए अब ये पी नॉट की फोर्स ज्यादा हो चुकी है और फ्रिक्शन फोर्स क्या है कम, तो इसलिए हमें यहाँ पे एक्स्ट्रा फोर्स लगानी पड़ेगी, चाहे जिसकी वजह से इन दोनों का सम मिलकर किसके बराबर हो जाए पी नॉट, और आपका रिटेनिंग वॉल स्लाइडिंग में फेल ना करे। इसीलिए क्या करते हैं शेयर की प्रोवाइड करते हैं, जिसके कारण हम लोग पैसिव अर्थ प्रेशर जनरेट करते हैं, ठीक है, और जिसके कारण रिटेनिंग वॉल हमारा फाइनली स्लाइडिंग में फेल नहीं करता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे failure of the under soil. देखिए आपको पता है रिटेनिंग वॉल नीचे एक सॉइल पे रेस्ट कर रही है। अब आपको पता है जब ऊपर से लोड लगेगा तो सॉइल भी नीचे से क्या लगाएगा, प्रेशर लगाएगा। अगर ऊपर से प्रेशर गिर रहा है यानी कि लोड गिर रहा है तो नीचे से भी क्या गिरेगा, सॉइल की तरह प्रेशर। और याद रखिएगा ये दो प्रेशर की वैल्यू कुछ इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करती है, यानी कि जो आपका ये एंड होता है, ये एंड को क्या बोलते थे हम लोग, टो एंड, और ये एंड क्या बोलते थे हम लोग, हील एंड। तो आप ध्यान से देखें यहाँ पे हील एंड पे जो प्रेशर डेवलप होता है उसको हम बोलते हैं पी मिनिमम, यानी कि हील एंड पे प्रेशर आपका कम डेवलप होता है लेकिन टो एंड पे आपका प्रेशर ज्यादा डेवलप होता है। और ये जो भी प्रेशर डेवलप हो रहा है इसकी वैल्यू आपकी सॉइल की सेफ बेरिंग कैपेसिटी से कम कम होनी चाहिए। अगर ये वैल्यू इससे कम रहेगी तो यानी आपका जो रिटेनिंग वॉल है वो आपका फेल नहीं करेगा, ठीक है, अंडर द बेस फेलियर. यानी कि बेस फेलियर कहने का मतलब ये है कि रिटेनिंग वॉल की फाउंडेशन पे भी सॉइल का प्रेशर लगेगा और यहाँ पे जो प्रेशर डेवलप होंगे उसको बोलेंगे पी मैक्स पी मिनिमम। अगर ये वैल्यू आपकी सॉइल की सेफ बेरिंग कैपेसिटी यानी कि सॉइल जितना प्रेशर होल्ड कर सकती है उससे क्या रहेगा, कम कम रहेगा, तो आपकी रिटेनिंग वॉल कभी भी बेस फेलियर में एक्ट नहीं करेगी, यानी कि सॉइल का कभी भी फेलियर अंडर सॉइल में नहीं होगा, ठीक है। तो ये पी मैक्स की वैल्यू निकालने का फॉर्मूला आपके सामने है, पी मिनिमम निकालने का फॉर्मूला आपके सामने है, ठीक है। अब याद रखिएगा हमेशा ये दोनों प्रेशर हमेशा क्या होते हैं, कंप्रेसिव होते हैं। क्या होते हैं, कंप्रेसिव होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, कंप्रेसिव होते हैं। और ये दोनों प्रेशर की वैल्यू आपकी हमेशा सेफ बेरिंग कैपेसिटी से कम कम होनी चाहिए, ठीक है, तभी आपका रिटेनिंग वॉल फेल। अब देखिए इसी के साथ साथ फेलियर ऑफ अंडर सॉइल में हमें ये चेक करना पड़ता है कहीं रिटेनिंग वॉल हमारा टेंशन में फेल तो नहीं कर रहा। टेंशन में फेल ना करे इसके लिए हमें चेक करना पड़ता है हमारा रिजल्टेंट मिडल थर्ड जोन में फॉल करना चाहिए। देखिए इस चीज़ को कैसे पता करेंगे, देखिए मान लीजिए ये मेरी पूरी थी बेस विड्थ जिसको मैंने बी माना था, ठीक है, और यहाँ तक बेस विड्थ का सेंटर आ गया तो ये हो गया बी बाई टू, ये भी हो गया बी बाई टू। अब मान लीजिए मान लीजिए यहाँ पे ये मेरी लेटरल फोर्स है जिसको पी नॉट बोल रहा हूँ, और ये है मेरा समीशन ऑफ वर्टिकल फोर्स जो यहाँ पे है। इनका रिजल्टेंट निकल रहा है और रिजल्टेंट कहीं बेस को यहाँ पे कट कर रहा है, और मान लीजिए यहाँ से उसका डिस्टेंस जो है आपका एक्स बार है, ठीक है। अब देखिए ये क्या है, बी बाई टू, यहाँ से लेकर यहाँ तक डिस्टेंस क्या था, बी बाई टू। तो इस बी बाई टू में से एक्स बार माइनस करूंगा तो रिमेनिंग डिस्टेंस को मैं बोल रहा हूँ ई डिस्टेंस। अब देखिए मुझे इस एक्स बार का वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो इस एक्स बार का वैल्यू निकालने के मेरे पास एक फॉर्मूला होता है जिसको मैं बोलता हूँ M R minus M naught upon summation of vertical, ठीक है। और इसी चीज को निकालना है मुझे एक्स बार को, और याद रखिएगा इस एक्स बार को निकाल लिया मैंने जब इस फॉर्मूले से, तो उसके बाद मुझे ये निकालना पड़ता है ई का वैल्यू, जिसको बोलता हूँ इसेंट्रिसिटी। इसेंट्रिसिटी क्या से निकलेगा मेरा, देखिए ये है बी बाई टू, इसमें से अगर एक्स बार माइनस कर दूंगा तो मुझे ये डिस्टेंस मिल जाएगा, तो इसलिए मैंने यहाँ से इसेंट्रिसिटी निकाला और ये आ गया B by two minus X bar. देखिए अगर ये इसेंट्रिसिटी का वैल्यू आपका बी बाई सिक्स से क्या हुआ, कम कम हुआ, तो उस केस में आपका रिटेनिंग वॉल कभी भी टेंशन में फेल नहीं करेगा। यही मिडल थर्ड रूल है। कहने का मतलब जो भी बेस विड्थ है उसका पहले मिडल कीजिए, मिडल कीजिए यानी कि वन बाई टू कीजिए और उसका फिर वन बाई थर्ड कर दीजिए। वन बाई थर्ड करेंगे तो क्या बनेगा, वन बाई थ्री, तो ये फाइनली क्या आ जाएगा बी बाई सिक्स। अगर ये एसेंट्रिसिटी का वैल्यू बी बाई सिक्स से कम कम रहेगा तो ही आपका रिटेनिंग वॉल टेंशन में फेल नहीं करेगा, यानी कि रिटेनिंग वॉल का फेलियर ऑफ द अंडरसॉइल नहीं होगा, ठीक है। इसी के साथ हमने सारे केसेस डिस्कस कर लिए। स्टेबिलिटी ऑफ रिटेनिंग वॉल किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे मैंने आपको बता दिया। आप प्लीज क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए, अच्छे से कीजिए। एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा, लास्ट वीडियो में मुझसे एक मिस्टेक हो गया था जिसमें मैंने आपको एच मिनिमम निकालने का एक फॉर्मूला बताया था, ठीक है, जिसमें हमने लिखा था, एक्चुअली वो मिसिंग, मिसप्रिंट था, ठीक है, हमारे प्रेजेंटेशन पावर पॉइंट में कुछ मिस्टेक हो गई थी ड्यूरिंग द एडिटिंग, तो उसमें मिस्टेक थी। वहां पे एच मिनिमम का फॉर्मूला होता है one minus sine phi upon one plus sine phi का होल स्क्वायर है वहां पे, ठीक है, वो मिसिंग है, प्लीज को ठीक कर लेना मिनिमम डेप्थ ऑफ फाउंडेशन निकालने के लिए, ठीक है। Thank you guys for watching this video.